नमस्कार आदाव आप सभी का स्वागत है हमारे खास प्रोग्राम में मैं हूँ आपके साथ शेल जतियागी दर्शको जैसा कि आप सभी जानते हैं कि हकीम सहाब ने एक मोहीम की शुरुआत की है जिसके तहत हम अलग-अलग सिटी में जा रही हैं अपने पेशेंट से मुलाक कर रही हूं जान रही हूं उनकी सेहत का हाल न में आज में जिनकी घर पे मौजूद हूं उनका नाम है बीबी सारा गोरानी जी तो चले मिलकर उनका स Video करते हैं जानते हैं उनकी सेहत का ह हाल सबस्जाइब सबसे पहले तो आपकी उम्र जानना चाहंँगी 76 8 perfect और ये जगे क कोगिलो करास है ठीक है आप हकीम साहब से कैसे जुड़ी मैं टीवी से जुड़ी राहे नजात ऐसे प्रोग्राम देखती थी मैं तो मुझे अच्छा लगा और घरेलू इलाज है पूरा तो उससे मुझे अच्छा लगा मैं इससे जुड़ गई ठीक है आपको क्या तकलीप मुझे डाइबटिक थी जड़ी देखता है अजिए कि मैं अच्छी चीज है ना बगार अलोपेटिक दवा के जिएभी मैं शुड़ी की सबसे पहले तो मुझे भगा सिरका बतायों जैतुन का सिरका तो मुझे थी मैं तो मैं प्ली आके आपके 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 आपका तो वो शुरू की, तो मुझे अराम लगने लगा, तो सबसे बादे मैं चूरन खाना चूरू की हो, वो छे चीजों का चूरन है देखी हो, तो धन्या, मेती, जीरा, सोफ, सोट वगारा, उस से भी मुझे बहुत अराम लगा, हर साल बीमार होती थी मैं, ये खाने की वजा से म मुझे कुछ प्रॉब्लम नहीं वा, शुगर मेरा नार्मल हो रहा है भी, साथ ही मही वो गौन जामून भी ले ली हूँ, तो वो ले रही हूँ हूँ, और चलबुजे का गौन मंगा के मेरी बहु को दी हूँ, इमुनिटी के लिए, नमक जैतून ले रही हूँ, उसमें त कोई अब तक कोई भी इनानी अईरेडिक दवाई अभी तक नहीं ली हूँ, इससे हमारे हकेम साहब की ही ली हूँ, और बहुत अच्छी भी लेगी मझे, कि घरेल घर में सब कुछ मिलता है, साइड एफट नहीं होता कुछ मिलता है, तो अपने अलोपेथिक दवाई के अच्छी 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 ले सकती हूँ, तो आपके साथ जो और लोग भी जूड़े हैं, मेरे प्रवशी को भी दिए यह दवाई यह तो ऑब उनका भी थाहराट कम हो गया, मेरा थाहराट भी कम हो गया, मेरा थाहराट भी गोली भी कम कर दिये डॉक्टर, अब दिए वो थाहराट रॉक्टोथ, जी अच्छी अच्छी रोज एक लेती थी सुग में डॉक्तर सब्स्दियों के लिए क्या दवाल दॉक्ता, अच्छी नहाराट भी हो गदोख को अच्छी अच्छी नौरम ए गता लेती हूँ तो घरमे ही सारी चीज़ा भी कि अच्छी सूद मेरे बेटे के लिए भी उपेट खराब रहता था तो उसको भी मैं मंगवा की दी और बेल पत्थर का मुरबबा वो तो आपके हैं नहीं मिला मुझे आप नहीं बनाते भूले ओ तो मैं बंबई में दुसरे जगा से लेकर अराम मिला उस उनको अराम है और एक उनके दोस्त है वो भी दमाम में हैं उनको जुड़ों का दर्द भूता हूँ तो गौन सिया मंगा की दी मैं उनको कैसे रिजल्ट में उनका रिजल्ट वही अभी आया नहीं अच्छा कब से ले रहा है वो एक तीन महने वे उन्हों लेगे अब तीन महने के बाद में देखना ना आये तो जिसको सदर है और यकीन है वही अस्तिमाल करना बेहतर है बिलकिल बहुत सवह बात आपने कही है किकिए यही बात हम अपने प्रोग्राम के ंपनासकते हैं तो मैं मिप पहले की जिन्दगी और अब की जिन्दगी में कितना aktivist हो हैं मैं अपने हं भात्तित को हलकी म मैं सुझ कर सकती हूं, मैं धर में पूरा काम कर सकती हूं असे, और कुई प्राप्लम अल्ला के फजल सी, मुझे कुछ भी नहीं है, से नियु खाँ सी, कुछ ने कुछ उता ही रहताशा मुझे, उल्टी बगारा ऐसे, हर साल बीमार होती थी, अब तीन साल से मुझे कोई प्राब्लम नहीं है, बहुत आरामों में, ये दवायां इस्तिमाल करें, सब को बोलती हूँ में, ये खाओ, लेकर सबर करो, जितना हम अल्ला में एकिन करते हैं, वो ते दवायों पर डाक्टरों पर भी एकिन करना चाहिए। पसंद आया, और बगहर किसी वो ऐसे लालच के कोई बात नहीं करते हूँ, बिलकुल कुल मकलूसाना अंदाज में वो बताते हैं, ऐसी चीजें लो, तो ऐसी चीजें ही हैं वो, जो कुछ भी बैसा ही नहीं लगता उसके अंदर कुछ भी, अब हम डाक्टर के पास जाओ तो तो पास सो पर लेता है, डाक्टर, बिलकुल, इससे बहतर है कि ये जब चल रहाएगा, और ये तमें अल्ला की रहमत भी है, हुजूर की शिपा भी है, और हमारे डाक्टर सब का खुलूस भी है इसके अंदर, बिलकुल, तो सारी चीजें हमको यकीन दिलाती हैं, इसलिए म है, हमारे डाक्टर सब की दवाईयों में है, जी, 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 तो मैम हकीम साहब से कभी आपकी बात हो पाई है, ये एक ही बार हुई थी, बड़ी मुश्किल थे, लगता ही नहीं आपके, हकीम साहब का फोन, उसकी मुझे बहुत शिकायत है, अगर हम भी कॉल लगाएंगे, हमारे हमारे भी नहीं लिया को क्उ साहब है, लुकून करते हैं कि चार पांच प्रोग्राम करते हैं, थो को सकता है, और कभी-कभी दुबाही जाते ही बहुते लूगा söz, बढ़ाइना हैं, अपारम ये भॉल लेती हूं और रekश करते हैं, क wellness करते हैं, कोई बहतर दवाएं तो बता देते हैं और किस तरह इस्तेमाल करना बता देदेगा अप्छी है मेरे लिए मैं अच्छी हूँ अपकी बात जरूर उनसे कराएंगे लेकिन आप अपने मन की कोई बात अगर हाकीम सहाब को कहना चाहती हूं इस इंट्रिव्यू के सरी कह सकती है जब दिल्ली के बराबर है और उनका खुलूस, उनकी मेहनत जो बेघर्स खिदमत कर रहे हैं लोगों की वो मुझे बहुत अच्छा लगता है और इसी तरीके से वो खुलूससे लोगों की खिदमत करते रहें मैं यहीं चाहती हूं बहुत सारे लोग पैसा ना बरबाद करते हैं साहब की दवाइं इस्टिमाल करेंगे तो उनको हमेशा के लिए बीमारियों से नजात बिलेगी बिलकुल वो पता दें गरम पानी प्यों ये सब पता देने हम इस पूरा फालो करती हो गरम गरम पानी पीती हुए हमेशा तो सारी चीजे आप लिख लेती हैं मैं डायरी में ल कुछ लोगों को तोतलापन वगरा से रता है उसकी भी एक दवाई बता है वो दिधी हुमें वो दवाई याद है आपको ये इसमें में शहद में काली मिर्ची और रोज का एक खत्रा रोज इसंस का वो पिला दिती हो सुबों में ठीक है मैं जो आपको देख रही हैं लेड आपको देख के आपके चेहरे की रौनक देख के आपको सेहत मन देख के तो जो आपको भी सुन रही हैं महिलाएं आपकी उम्र की बहुत सारी बिमारियों से परेशान हैं दवाईयां खाखा के परेशान हो चुकी हैं कोई रिजल्ट उन्हें नहीं मिल रहा है युनानी की अभी तक नहीं आई हैं, उन्हें आप क्या कहेंगी? मैं तो कहूंगी कि वो युनानी का ही इलाज जियादा करें क्योंकि इसमें उनको घरेलू नुस्के मिलते हैं जिससे कोई खर्च नहीं होता बस महनत करके जरा घर में बना लिएंगे तो ठीक है और हो सकता है जराज देर होता है इसका असर लेकिन देर आयद दुरस आयद तो इससे वो लोग जैसा के डॉक्टर साब बोलते रहते हैं इदायत देते हैं गरम पानी पियो वाकिंग करो इस सब जो बोलते हैं उसको फालो करें और सहत मन्द रहें तो आपके साथ घह मेरे घ़ने और कौन- norms रहता है मेरे घर में यहां पर मेरे मेरा बेटा रहता है और बहू और तीन बच्चे रहते हैं मैं हुबली में रहती हुँ ताजनगर उंकल में बढ़ आती-जाती रहती हुँ मेरे बीटे के पास दर ठीक है तो बच्चे जब आपको देखते हैं बिल्कुल सेहत मन तो उनका प्रेशान पिछले तीन साल से बहुत परेशान थे हो सब अपने ड्यूटी छोड़के मेरी खिदमत में लगे रहते थे अभी तीन साल से अल्ला के फजल से अल्ला के महरबानी से हुदूर की शिफास स बहुत बहुत शुक्रिया मैम आपने घर हमें बुलाया और आपकी सेहत का हाल जान के भी हमें बहुत खुशी हुई हमारी पूरी टीम की तरफ से आपको धेर सारी दुआए मैं बहुत बहुत शुक्रिया आपका भी शुक्रिया जो आप मेरे लिए यहां तक तच्रिफ ला और आपके जरीए कितने सारे लोग अब ये समझ पाएंगे कि युनानी ट्रीटमेंट कितना बेहतर है शुक्रिया माँ तो दर्श को देखिए आप सभी ने सुना कि आप अपना ख्याल खुदी घर बैटे बैटे रख सकते हैं आपको विश्वास करना होता है आपको एक कदम आगे बढ़ाना होता है घर बैठे बैठे आप खुद का ख्याल खुदी रख सकते हैं घरेलों नुसकों के जरीए युनानी ट्रीटमेंट के जरीए अगर आपको भी मिला है हकीम सहाब के किसी नुसके से फायदा किसी दवाई से फायदा तो आप लोग भी अपने घर हमें इन्वाइट कर सकते हैं तो आज किस खास कारेकर में बस इतना ही आप मुझे भी दीजी इजासत नमस्कार आदा